नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। ईवीएम को लेकर तो पहले ही बवाल मचा हुआ था, विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा था और जनता के मन में भी संशय आ रहा था। अब एक संशय और आ गया है votingpercentage को लेकर कि आखिरकार पोलिंग हो जाने के बाद भी देरी से votingpercentage क्यों जारी किया जा रहा है और जो आंकड़ा देरी से जारी किया जा रहा है उसमें बढ़ोतरी हो रही है। एक के बाद एक इस पर सवाल खड़े होने लगे। आपने देखा कि पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे चरण तक भी यह हुआ और छठे चरण में भी यही हुआ है। आप जरा पुण्य प्रसून वाजपेयी का एक्स पर पोस्ट देखिए जो छठे चरण को लिए उन्होंने किया है। लिखा है, मान लीजिए ये चुनाव पीएम का नहीं, electioncommission यानी ईसी का है। सिक्स फेज वोटिंग, जो छठे फेज में वोटिंग हुई है, 15 मई की रात जो आंकड़ा था वो इकसठ दशमलव सात छह फीसदी का था और 28 मई की रात तिरसठ दशमलव तीन सात फीसदी, यानी लगभग तीन प्रतिशत बढ़ गया। अब इससे आप अंदाजा लगाइए कि 3% वोटों का मतलब है कि हजारों लाखों वोट आगे बढ़ जाना, और फिर इससे आप समझिए कि आप जीत हार का आंकड़ा कैसे तय हो सकता है इन्हीं वोटों से। ये आखिरकार क्या है? अब सवाल यह भी है, चुनाव आयोग ये कह रहा है supreme court में कि हमको थोड़ा सा डाटा कलेक्ट करने में टाइम लग रहा है, इसलिए देरी से डाटा जारी हो रहा है। लेकिन सवाल कई हैं। पहला सवाल तो ये कि 2014 में भी ईवीएम से वोटिंग हुई थी, 2019 में भी ईवीएम से वोटिंग, वोटिंग हुई थी, तो दोनों में ऐसा तो नहीं दिखाई दिया, यानी दोनों 2014 और 2019 में भी आंकड़ा जारी करने में ऐसी कोई देरी नहीं हुई थी, ना ही, ना ही आंकड़ा बढ़ा हुआ मिला था। तो 2024 में ऐसा क्या हो गया है कि ईवीएम का आंकड़ा प्रस्तुत नहीं किया जा रहा है और इसमें देरी हो रही है, और जो देरी हो रही है तो votingpercentage बढ़ जा रहा है। इसी बात पर देखिए आज तक ने भी आर्टिकल बाकायदे लिखा और कई लोगों ने सवाल खड़ा किया है। देखिए कपिल सिब्बल ने भी इस पर एक्स पर पोस्ट किया है। कपिल सिब्बल लिखते हैं कि election commission tell supreme court, मतलब जो टेल कहा जा रहा है, no legal mandate to upload from 17 which is record of vote polled at polling station. यानी चुनाव आयोग से कहा गया कि चुनाव आयोग जो है, याचिका जो जाए दायर की गई थी उसमें कहा गया था जो 17 सी का फॉर्म है वो अपलोड कर दिया जाए ताकि जितने पोल हुए हैं उनको बाद में मिलान किया जा सके। लेकिन ये ऐसा हो ही नहीं रहा है। तो ये सवाल खड़ा किया कि ये तो ट्रूली शॉकिंग, ये तो शॉकिंग करने वाली न्यूज है। If the votes counted are uploaded, यानी जो वोट काउंट हो रहे हैं उनको अपलोड किया जा रहा है, why not the votes polled, जो वोट पोल हुए उनको अपलोड क्यों नहीं किया जा रहा है। How do we trust such a commission, यानी हम कैसे electioncommission पर बिल्डअप कर सकते हैं ट्रस्ट, कैसे आएगा, ये सवाल खड़ा किया। और ये अपने आप में आप देखिए कि बड़ी वजह है कि जिस तरीके से votingpercentage आप देखिए कि 19 अप्रैल को जब वोटिंग होती है, पहले चरण की वोटिंग होती है, सात बज के पचपन मिनट पर चुनाव आयोग बताता है कि 102 सीटों पर 60% वोटिंग हुई है, 7% ज्यादा हुई है। इसी तरह 26 अप्रैल को बताया जाता है, जो दूसरे फेज की वोटिंग होती है, रात नौ बजे बताया जाता है कि साठ दशमलव नौ छह प्रतिशत वोटिंग हुई। इसके बाद 30 अप्रैल को फाइनल डेटा जारी होता है और उस फाइनल डेटा में पहले चरण में 66.14 यानी छियासठ दशमलव एक चार प्रतिशत वोटिंग हुई और दूसरे फेज में छियासठ दशमलव सात एक यानी सीधे छह परसेंट बढ़ जाना। तो अपने आप में ये तो बड़ा आंकड़ा है, करीब एक करोड़ के आसपास वोट votingpercentage बढ़ गया, वो मतलब वोटिंग बढ़ गई वो, और votingpercentage में छह फीसदी इजाफा हो गया। ये क्यों हुआ, इसी को लेकर सवाल है और सवाल अब जनता के मन में भी है। अभी तक तो वोटिंग अभी तक तो ईवीएम मशीन को लेकर ही सवाल खड़ा किया जा रहा था, लेकिन अब votingpercentage को लेकर सवाल खड़ा हो रहा है कि इतनी देरी क्यों। अब भाई आ, अगर आप आगे बढ़ रहे हैं तो आप आधुनिकता की ओर जा रहे हैं ना, कि आप 2014 और 2019 से भी गए गुजरे हो गए कि यहां पर तो ऐसी जरूरत नहीं पड़ रही थी, यहां तो votingpercentage नहीं बढ़ रहा था, लेकिन 2024 में आपके पास पता नहीं कौन सी ऐसी तकनीक आ गई जिससे votingpercentage में देरी हो रही। ये अपने आप में बड़ा सवाल है, शायद इस सवाल का जवाब देना भी अब जरूरी हो गया है। अगर जवाब नहीं दिया जाएगा सही तरीके से तो फिर संशय बना रहेगा और चुनाव नतीजों के बाद एक बड़ा बवंडर भी खड़ा हो सकता है। तो अगर आपने नवदर्पण न्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर करिए, बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि update के साथ आप तक सबसे पहले खबर पहुंचे। नमस्कार।